देश में सिविल एविएशन पर नज़र रखने वाली एजनसी डीजी सीय के निर्देश के बाद इंडिगो और गोएर ने विभिन शहरों से चलने वाली अपनी तकरीबन 65 फ्लाइट्स कैंसल की है इन 60 फ्लाइट्स को जिन वजों से कैंसल किया गया है उसकी जानकारी के लिए हमारे साथ जनारदन है जनारदन कल ये अचानक ख़बर आए डीजी सीय ने आदेश दिया कि जो इंडिगो और इंडिगो है वो अपने जो फ्लाइट्स चलती है उनकी पैसल फ्लाइट्स है और एरबस ए 3 20 न्यूस जो जिसके सवारी होती हो कैंसल किया जाए क्या है इसके पीछे कार योगेश ऐसा है कि यह जो खास इसमें बात है वो यह है कि जो भी 47 इंडिगो के फ्लाइट्स रद किया गये है या जो गो एर के बार है तेरह रद किया गये है वे एक खास कंपनी से करने हुए खास तरह के इंजन है इसमें सबसे ध्यान देने वली बात है कि एक अमेरिकी कंपनी है प्रेट एंड विने पी डबलू उसकी जो फॉल्टी इंजन है उसमें जो है खराबी यह पहला मोका नहीं है उसमें खराबी लगातार जो है पाई जा रही थी यह इसको ध्या सारे फ्लाइट जो है नई फ्लाइट उसने लांच करना शुरू किया तो उसमें उसने 2016 में 2016 में एक करार किया अमेरिकी कंपनी से वहां से उसने A320 A320 नियो एयरक्राफ्ट वहां से लिए उसमें जो इंजन लगे हुए है वो उसी कंपनी के लगे हुए है पी डबलू के इंजन लगे हुए हैं वो उस इंजन में बहुत खराबी देखने में आ रही है इसका एक कतार रहा है मैंने कुछ आकड़े निकाले थे तमें बता दू आपको लेह में 24 फरवरी को इसका टेक आफ हुई जब फ्लाइट उसके बाद फिर उसे बंद करना पड़ा क्योंकि उसक हालिया मामला है टेक आफ हुई फ्लाइट उसके बाद नीचे उतारना पड़ा तो इन जब तीनों चीजों को ध्यान से देखा गया तो इसमें एक सेमिलारेटी पाई गई कि यह एटवंटी के जो इंजन है जो एरक्राफ्ट है जो अमेरिका से बनी हुई कंपनी के हैं वह इसके अलावा इंडिगो के पास एक हजार दिन फर में चलती है उन पर कोई असर नहीं पड़ा है लेकिन हां जो इस खास कंपनी के इनके पास एरक्राफ्ट उसको फिलाल रोग दिया गया है उसको फिलाल रोग गया गो और के साथ भी यही है गो एर के पास बीदोसों तीस के तकरीबँ और 230rd फ्लाइट एक दिन में उड़ती है उनकी तो मैस् новые खास बात इसमें यह है कि यह सबसे पॉप्लर फ्लाइट है जो domestic इंडिया में जो यूजわか जाता है घरिलू उडानों के लिए सबसे पॉपलर है क्योंकि ये शायद ज्यादा खरीदारी इसकी हुई अब इसको अगर दूसरे माइनों में देखें तो हम पाएंगे कि कम पैसे में ये प्रोवाइट कराती है अब इसके में मतलब सस्ती सुविधाय लोगों को मुहया कराती है सस्ती हवाय यात्रा की आप बात होती है जनारदन आपने कहा कि 1000 फ्लाइट्स इंडिगो की डेली उड़ती है देश में उसके अलावा जो 230 फ्लाइट्स है वो गो एर की उड़ती है इंडिया में जो यूज होते हो सिंगल इंजन भी यूज होते हैं जो इस बार खराबी आई है वो ट्विन जो इंजन है इनके उसमें खराबी आई है जो हालिया मामला है लेकिन इसके पहले इनके सिंगल में भी खराबी आ चुकी है उससे पहले जो और आकड़े देखे तो वाले में भी इसके इंजन में खराबी आई थी तब भी ट्विन इंजन के खराबी की बात थी तो यह दोनों जो मामले हैं वो ट्विन इंजन के मामले हैं और जो इसमें खास बात है जो खराबी आ रही है टेक आफ होने के बाद इंजन अचानत से बंद हो जा रहा है अब उस A320 News में यह प्रावलम आरहे है A320 प्लेन में भी दिक्कत आई थी तब भी डीजी सीए ने इसको कहा था कि आप एक बार चेक कर लीजिए क्या खराबियां आती हैं क्योंकि जो विदेश से फ्लाइट यहां आ रही थी उनमें भी इस तरह के परशानी सामने आ रही थी तो यूरोप में फिलहाल इस पर कड़े लगाई है एक आखरी सवाल जो हमेशा एक यात्रियों की दरश्टिकून से देखा जाया कि जैसे ही फ्लाइट्स कैंसल हो रही है और कुछ प्लेंस ग्राउंडड भी किये हैं डीजी सीए के निरदेश के बाद तो क्या इससे यात्री किराये पर कुछ असर पढ़ने की पड़ेगा क्योंकि फ्लक्चुएट होता है जैसे डेट करीबाती है वैसे वैसे किराय बढ़ता जाता है तो यह एक तरिके के परशानी हो सकती है कि अगर आप इंडिगो को छोड़ करके किसी और से जाएं क्योंकि आपको ततकाल जरूरत है और उनके पास टिकट नहीं है इंडिगो के पास तो आपका पैसा वापस तो कर देंगे लेकिन उतने ही पैसे में आपको दूसरी टिकट नहीं मिलेगी तो कही न कहीं डीजी सीय ने इस पर पाबंदी लगाने के लिए कड़े निर्देश जारी किये हैं इंडिगो और गो एर को कि उनके जो भी फॉल्ट